मुंबई की संगति जो समण संघ की हुई, उसके अंदर चार बसें भरकर सारे सारे संगी लगातार पूरे मुंबई में घूम रहे थे और जहाँ भी वो जाते थे लोग उनको पहचान जाते थे कि ये कोई बहुत बड़ा समूह है, कोई बहुत बड़ा ग्रुप है, कोई बहुत बड़ा संघ है। क्योंकि 200 लोग जब आपस में एक दूसरे घूम रहे थे, मिल रहे थे, तो लोगों को पता चल जाता था। और उसका पता चलने का कारण उनके कपड़े नहीं थे, क्योंकि सैलानी और टूरिस्ट तो वहाँ सारे ही थे। उनके गले में जो एक समण संघ का बैज पड़ा हुआ था, जो पट्टा पड़ा हुआ था, उससे पता चलता था कि ये सारे एक ही परिवार के और एक ही तरह के लोग हैं। तो ऐसे लोगों से कौन पंगा लेगा जो इतने सारे हों। इसलिए सारे लोग बड़े मस्ती में घूम रहे थे और सैलानी बनकर पूरा आनंद ले रहे थे। थोड़े से लोग थे, ज़्यादा नहीं होते 200, पर इकट्ठे हों तो 200 भी बहुत होते हैं। ठीक ऐसे ही जब कभी आपने देखा होगा कि जब 10 20 50 पुलिस वाले या मिलिट्री वाले या किसी एक ख़ास ड्रेस में, एक ख़ास कपड़ों में या एक वेशभूषा में या एक रंग रूप में निकलते हैं कहीं और एक सी चाल चलते हुए निकलते हैं, और चाल भी किसी के अनुसार, यानी जो पहले से तय है, कमांडर ने जो पहले से सोची हुई है, जो कमांडर को कमांड मिली हुई है, उसके अनुसार left right left right left right करते हुए थम सलूट, इन आवाज़ों के साथ जब वो कमांड करते हैं, विश्राम, चल, तो शरीर के अंदर एक अजीब सी हलचल होती है और ये पता चलता है कि ये सामूहिक ताकत है और ये सब लोग एक साथ हैं। जिनके फेवर में वो ताकत होती है उनको ताकत महसूस होती है उस चाल से, ढाल से, और जिनके विरुद्ध में होती है उनकी हालत पतली हो जाती है, उनके हौसले गिर जाते हैं। सिर्फ चाल से, यानी मार्च पास्ट हुआ और मार्च पास्ट से जो उसके विरुद्ध होता है उसकी मनोबल गिर जाता है और जो उसके साथ होता है, अनुकूल होता है, उसका मनोबल बढ़ जाता है। कर्फ्यू के दिनों में मार्च पास्ट कराई जाती है ताकि जो दंगाई हैं उनकी हिम्मत गिर जाए और जो शांति से रहने वाले हैं उनकी हिम्मत बढ़ जाए। ये जो इकट्ठे हुए लोग हैं इनके उल्टे होते हैं <laughs> बिखरे हुए लोग। किण, किण माने पाली में होता है किन या किण, बिखरा हुआ, और विकृति या विकरण या विकर्ण का मतलब है बिखराव, विकरण का मतलब है बिखराव, स्कैटर्ड, बिखरे हुए लोग, स्कैटरिंग, स्कैटर्स।
बिखरी हुई जो चीज़ें हैं उनका कोई फ़ायदा होता नहीं, कोई उनको इज्जत देता नहीं। अगर आप आज के सिनेरियो में दूर दूर तक नज़र दौड़ाओगे तो हमारे ऊपर ये जो शब्द है कीर्ण या विकीर्ण या विकृति या विकीर्णन, या अंग्रेजी में कहें तो स्कैटर्ड, बिखरे हुए लोग, किर्ण लोग, बिल्कुल सही बैठता है। दूर दूर तक हम बिखरे हुए हैं हर क्षेत्र में, चाहे वो हमारे जो इकट्ठे होने वाले लोग हैं, जो 120 करोड़ की तादाद है, तो पूरे देश और दुनिया में बिखरे हुए लोग हैं। उनका खान पीन, रहन सहन, कल्चर बिखरी हुई है, उनकी भाषा बिखरी हुई है, उनके उत्सव, उनके कार्यक्रम बिखरे हुए हैं, उनका कार्य, उनका व्यापार, हर चीज़ उनकी बिखरी हुई है, स्कैटर्ड है, फैली हुई है, बर्बाद है। क्योंकि जो बिखरी हुई चीज़ होती है उसका कोई फ़ायदा नहीं। खेत में अनाज पैदा हो और वो खेत के अंदर बिखर जाए, फिर वो किसी काम का नहीं होता, बेकार हो जाता है। वैसे ही बिखरे हुए लोग किसी काम के नहीं होते, कोई उनसे नहीं डरता। पर सामूहिक लोग एक साथ इकट्ठे हो जाएं और एक चाल से चलें, एक ढाल से चलें, एक तरह का कपड़ा पहने, एक तरह की वेशभूषा पहने, तो उन लोगों से दहशत हो जाती है मन में, या उनसे मनोबल बढ़ जाता है। ये जो नियम है, <clears throat> ये नियम आप प्रकृति से उठाओ, क्योंकि जो समण संघ ने सारे नियम लिए हैं प्रकृति से लिए हैं, पक्ति से लिए हैं, नेचर से लिए हैं। पक्षी एक लाइन बनाकर आकाश में उड़ते हैं, अलग-अलग भी उड़ सकते हैं, स्कैटर्ड भी, पर वो उड़ते अलग-अलग हो तो भी एक लाइन में आ जाते हैं। कौन समझाता है उनको कि आकाश में खुला आकाश है तो फिर लाइन बना के चलने का फ़ायदा क्या, पर वो लाइन बना के चलते हैं। जंगल में आप देखोगे कि भेड़िया लाइन बनाकर चलते हैं, जो जानवर नदी पार करते हैं लाइन बनाकर चलते हैं, भेड़ें एक दूसरे के पीछे पीछे चलती हैं, शेर भी लाइन बनाकर एक साथ चलते हैं। अगर आप पानी में देखोगे तो मछलियां एक साथ तैरती हैं और लगभग एक लाइन के हिसाब से, एक डिसिप्लिन के हिसाब से तैरती हैं, चलती हैं। मक्खियां भी जहां उड़ती हैं सारी उड़ जाती हैं, जहां चलती हैं सारी चलती हैं। ये कौन सिखाता है उनको? कौन बताता है कि एक लाइन में एक साथ एक तरीके से रहने से सामने वाली चीज़ों पे फ़र्क पड़ता है। अगर चार शेर एक साथ झपटें तो उनका असर 400 गुना हो जाता है, अगर एक शेर झपटे तो। अगर चार कुत्ते एक साथ झपटें तो उनका असर 400 गुना हो जाता है, अगर एक कुत्ता खाली झपटे या अलग-अलग बारी-बारी झपटे तो।
अगर कहीं पे मधुमक्खियां एक साथ झपटें तो उनका असर हजारों गुना हो जाता है। अगर एक एक मक्खी झपटे तो मारी जाएगी एक एक, तो कौन सिखाता है उनको? ये प्राकृतिक नियम है। उनके सबके जितने भी जानवर गुण हैं अलग अलग, उनकी वेशभूषा अलग अलग है। सारे जानवर इकट्ठे नहीं आते, सारे जानवर लाइन में नहीं चलते। हाथी भी लाइन में चलते हैं, पर हाथी शेरों के खिलाफ एक लाइन में नहीं चलते, उनका अलग है। उसके बाद ये जो एक साथ एक काम करने का, एक कल्चर करने का जो तरीका है वो हमने सीखा, समणों ने सीखा, चेतना के साथ सीखा। और हमने <clears throat> जितने भी नियम बनाए या जो संगतें की उसमें वो नियम लागू किए और वो नियम चले मौखिक रूप से। <clears throat> क्या नियम चला? एक निर्णय हमें लेना है, एक निर्णय पे हमें चलना है और एक निर्णय को हमें मानना है। यानी कि सामूहिक रूप से हमें एक जो निर्णय है वो सामूहिक रूप से पास करना है, उसको मानना है और उस पर चलना है एक रूपता के साथ। संगति लगती थी तो लगभग सब एक सा ही कपड़ा पहन के आते थे और खाना लेके आते थे तो एक साथ ही खाते थे। एक ही बात होती थी, चकड़ मकड़ नहीं होती थी, बीच बीच में लोग जंप नहीं करते थे, कूदते नहीं थे, ये आदत नहीं थी। सब कुछ बहुत डिसिप्लिन चलता था। उस एकता से, उस एक तरह से रहने से, उस एकता के व्यवहार से, एक संस्कृति, एक संस्कृति, एक कल्चर से ताकत मिलती थी। और आगे बढ़ते हैं तो बुद्ध ने वहाँ से सीखा, सिद्धार्थ गौतम ने सीखा, बुद्ध बने तो नियम अप्लाई किए। भिक्खु संघ में तो कमाल हो गया, कपड़े भी एक से कर दिए, यानी कि एक सा रंग कर दिया, कासाय बोला करते थे, कासाय रंग, एक सा रंग कर दिया कपड़ों का, कपड़े एक से कर दिए, यानी कि चादर रहेगी सबकी एक ही रहेगी, एक साइज की कर दी, सबके बाल बढ़ा दिए, सबके बाल खत्म कर दिए, तो शरीर का जो रूप रंग है, बेसिक चीज जो है शरीर की, वो भी एक सी कर दी। तो पढ़ाया भी एक साथ, तो सोच भी एक सी हो गई, तो नाम भी सबका समण ही रहा। तो सारे के सारे लोग चलते भी लाइन में थे, नियम बन गए, लाइन में चलते थे। तो मनुष्य ने लाइन में, प्रचारकों ने लाइन में चलना वहां से सीखा। पहली सेना बुद्ध की जो लाइन में चली, उससे पहले सेना नहीं थी, सेना बहुत बाद में बनी, पर भिक्खु सेना उस समय बनी और भिक्खु सेना लाइन में चलती थी, डिसिप्लिन में चलती थी। जो आगे वाले ने आदेश पारित कर दिया वो पीछे तक कन्वे हो गया, माना जाता था, डिसिप्लिन पूरा होता था। खाना कैसे खाना है, कब खाना है, कहाँ खाना है, कहाँ रुकना है, सब कुछ डिसिप्लिन में, एक रूप, एक समानता, एक जैसी बात। लोगों पे इसका फर्क पड़ता था। देखो भिक्खु सेना, भिक्खु संघ कितने नियमबद्ध चलते हैं, कितने डिसिप्लिन हैं, लोग उनकी बात मानते थे, परिवर्तन हो गया, लोगों ने बात मानी, डिसिप्लिन में चलने लगे। आज भी थाईलैंड के अंदर, बर्मा के अंदर, नेपाल के अंदर या जहाँ जहाँ ये भिक्खुओं का परंपरा है वहाँ उनकी चप्पल भी लाइन में लगती हैं, वो आज भी लाइन में चलते हैं, कोई जल्दबाजी नहीं, सब कुछ नियम से, बहुत कम बोलते हैं और बहुत ज़्यादा काम करते हैं। जिसको जो काम मिला करता रह रहता है, ज़्यादा सवाल जवाब नहीं करता। ऐसी परंपरा, इतना ज़्यादा डिसिप्लिन हुआ कि पूरा देश डिसिप्लिन में आ गया। जापान में तो डिसिप्लिन सीखकर लोगों ने राज कर दिया। जापान का राज पूरी दुनिया पर चलता है, उसकी इकोनॉमी सबसे तगड़ी है और डिसिप्लिन के मामले में उसका जवाब नहीं। इतना ज़्यादा अनुशासन, इतना ज़्यादा अनुकरणीय है। उसके बाद आगे बढ़ोगे आप, वही डिसिप्लिन आप देखोगे जो बाद के लोग आए, जिन्होंने बाद में संघ बनाए और संघ सीखे बुद्ध से, उन्होंने डिसिप्लिन और भी अच्छे बनाए। देखे आप बात करो जो सबसे पहले के लोग थे, जो ईसा मसीह थे, जो बुद्ध से, बुद्ध के अनुयायियों से सीख के गए, उनके यहाँ जितने भी मंक्स बने यानी भिक्खु बने, नन बने यानी भिक्खुणी बनी, सबके एक से कपड़े, सबकी एक सी लाइन, सबका एक साथ बैठना, सबका एक साथ उठना, सबका एक ही तरीका, एक ही, एक ही सिस्टम में चलते थे, एक ही बात बोलना, एक ही तरह से उसमें लाइन में लगना, कमाल का डिसिप्लिन। जो प्रेयर करते हैं सब एक साथ बोलते हैं, एक साथ गाते हैं, अजीब पावर आती है। प्रेयर में क्या बोला पता नहीं, पर प्रेयर का एक सुर होता है, उस सुर से एक आवाज़ आती है, वो आवाज़ अंदर घुस जाती है, लगता है सारे लोग सामूहिक बोल रहे हैं। सारे लोग सामूहिक बोलते हैं तो उसका जो तरंग है ऐसी शरीर में उठती हैं कि भूखे आदमियों के अंदर भी जोश आ जाता है, क्योंकि ताकत दिखाई देती है। और आगे बढ़ो तो जब ईसा, जब मोहम्मद मुस्तफ़ा आए, मोहम्मद साहब, तो उन्होंने जो नमाज बनाई वो एक सी, सब एक साथ झुकेंगे, एक साथ उठेंगे, एक साथ बैठेंगे, एक ही प्रक्रिया एक टाइम में सारे करेंगे, सारे सफ़ा बना के रहेंगे, सफ़ा मतलब लाइन बना के रहेंगे, सारे लाइन में रहेंगे। और जो हज करने जाते हैं लोग या वेटिकन सिटी जाते हैं जो ईसा, ईसा मसीह का बर्थडे मनाने, आप देखो उनके फ़ोटो, सबके कपड़े एक से, हज करने वालों के सबके सफ़ेद, चाहे कोई अमीर है चाहे कोई गरीब है, सबको कपड़े मिलते हैं जो हज करने जाएगा, एक सा, एक सी लाइन, आप पहचान नहीं सकते कि इसमें कौन बंदा क्या है। होगा कोई बहुत बड़ा अफसर, होगा किसी देश का सम्राट, होगा कोई गरीब, होगा कोई मजदूर। हज करने गया तो एक लाइन, एक जैसा कपड़ा, एक जैसा खाना, एक जैसा रहना, सब कुछ एक एक एक, सारे एक हो जाते हैं वहाँ हज में जाने में। सिखों के यहाँ आप जाओ गुरुद्वारे के अंदर, जब वहाँ उनका उत्सव होता है, कुछ होता है, तो उनकी एक सी ड्रेस, एक सी वो सत्कार, एक सा बैठते हैं, एक सा खाना, एक सा रहना, एक सा उठना, एक, एक ओंकार, एक आकार, सब एक हो जाता है। किससे सीखा? बुद्ध की पहली लाइन से। किससे सीखा? समणों के पहले कार्यक्रम से। किससे सीखा? प्रकृति से सीखा। तो एक तरीके से काम करने का जो कल्चर है वो ताकत देता है, ये बात सभी जानते हैं। ये बात हमने भी महसूस की जब हम मुंबई के अंदर सिर्फ एक गले में पट्टा डाल के तो गए तो पहचान लेते थे। वहाँ फोटो खिंचवाने की जरूरत पड़ी डॉक्टर स्वामी को, तो स्वामी सर ढूंढ रहे थे किससे खिंचवाए, देखा गले में पट्टा है, उसका नाम नहीं जानते, करे इधर आ समण संगी, हमारा फोटो खींच दे भाई।
और समण संघी को पता है कि इनके गले में पट्टा है, मेरे गले में पट्टा है, तो भाईचारा पूछने की जरूरत नहीं पड़ी, फौरन फोटो खिंच गया। कितनी ताकत है, कितने आसपास ताकत ही ताकत ताकत घूम रही थी। वही ताकत फील कराने के लिए, वही ताकत महसूस कराने के लिए जो समण संघ का कार्यक्रम 2 अप्रैल 2022 को नागपुर में नागलोक में 700 संघियों द्वारा पास हुआ, छोटा कार्यक्रम नहीं है, बहुत सोच समझ के महापुरुषों के कार्यक्रम है। पहले भी बताया है कि यहाँ जो भी चीज़ आ रही है, बेशक आपको बताई जाए ना बताई जाए, पर महापुरुषों की है, यहाँ कोई किसी व्यक्ति का नहीं है। एक शहर, एक महापुरुष और एक उत्सव, एक जयंती, एक वंदना, एक स्थल, एक समय, सारे लोग अपना खाना लेके वहां पहुंचे, अपना दरी अपनी चांदनी लेके, औरों के लिए भी खाना लेके पहुंचे, चंदा ना दें। ये जो प्रस्ताव वहां पास हुआ, ये क्रांतिकारी प्रस्ताव है। इस प्रस्ताव के अनुसार आप सबको एक होना है। आप बिखरे हुए लोग हो, यानी हम बिखरे हुए लोग हैं। हमारे महापुरुष को हमने बिखेर दिया, जिन महापुरुषों ने हमको जोड़ा हमने उनके टुकड़े टुकड़े करके लाशें बिखेर दी उनकी। किसी महापुरुष को नहीं छोड़ा हमने। क्या बुद्ध, क्या Ambedkar, क्या ज्योतिबा फुले, क्या पेरियार, हमने किसी को नहीं छोड़ा, हमने सबके टुकड़े किए बराबर। एक ही शहर में हजारों टुकड़े, अलग-अलग बटे हुए, अलग-अलग जाके हम उनका कार्यक्रम मनाते हैं। क्या कार्यक्रम मनाते हैं हम? मरण दिन मनाते हैं उनका, जयंती नहीं मनाते। क्योंकि हम एक होंगे, एकता होगी हमारी, चाहे भले ही हम महापुरुष का नाम लें या ना लें, चाहे भले ही हम उसका जयकारा करें ना करें, पर अगर हम एक जगह मनाते हैं तो महापुरुष का जयकारा अपने आप हो जाता है। और हम कितना ही जयकारा बनाएं और कितनी जोर से लाउड स्पीकर लगाएं और कितना ही पैसा इकट्ठा करें और कितना ही खाना खाएं और कितना ही बांटें और कुछ भी करें और अलग-अलग कार्यक्रम लगाएं, तो कोई जयकारा नहीं होता। वो म-, मरने का कारा होता है, मरकारा होता है, वो वहाँ मरण जयंती होती है। ये छोटी सी बात आप अपने आसपास के किसी उस सिस्टम से समझ सकते हो जहां स्कूल में बच्चे एक सी ड्रेस पहन के जाते हैं, एक सी यूनिफॉर्म पहन के जाते हैं, एक साथ गाते हैं, एक साथ रहते हैं। स्कूल में यूनिफॉर्मिटी आती है, एक ताकत आती है। स्कूल का बच्चा कहता है ये मेरे स्कूल का बच्चा है। उनके भेदभाव उनके माँ-बाप में होंगे, पर बच्चे आपस में जानते हैं कि ये मेरे स्कूल का है। तो स्कूल के बच्चों के साथ कुछ हो जाए तो सारे बंदर की तरह आ जाते हैं, कॉलेज के बच्चे बंदर की तरह आ जाते हैं, वो सब भूल जाते हैं क्योंकि हमारे स्कूल का हमारे कॉलेज के बच्चे के साथ कुछ हुआ है। एक होने की ताकत है। इसलिए जब इस कार्यक्रम को लॉन्च किया गया और इस कार्यक्रम को बताया गया तो बहुत लोगों को झटका लगा। बिखरे हुए लोग इकट्ठा होना चाहते हैं, उनमें तो खुशी की लहर है, पर वहाँ तक हम पहुँच नहीं पा रहे क्योंकि हमारे पास संसाधन की, खासतौर से ह्यूमन पावर की, ह्यूमन रिसोर्सेज की, ऐसे व्यक्तियों की जो बात को आगे बताएं और आगे समझाएं, उनकी कमी है। तो सभी के बीवी बच्चे हैं, उनका काम भी होता है और फिर उनको बताना भी होता है। कोई फुल टाइमर हमारे पास तो है नहीं, क्योंकि संघ में सारे गृहस्थ लोग हैं।
पर फिर भी काम तो करना पड़ेगा। तो जो नेता हैं वो समझ गए कि अगर एक हो जाएंगे तो फिर हमें कौन पूछेगा। अगर एक शहर में एक जयंती होगी तो एक अलग-अलग जयंती के नाम से जो एक ही आदमी से चार-चार जगह पैसा इकट्ठा करते हैं, फिर कैसे होगा? फिर तो वो व्यक्ति अपना खाना लेके आ जाएगा, अपनी दरी लेके आ जाएगा, तो हमारा क्या होगा? ये जो मिशन मूवमेंट को तोड़ने वाले दलाल, मिशन मूवमेंट को तोड़ने वाले चंदाखोर, मिशन मूवमेंट को तोड़ने वाले वमन टाइप के हमारे लोग, मिशन मूवमेंट को जान के ख़त्म करने वाले, मिशन मूवमेंट की एकता को ख़त्म करने वाले, हमें एक होने से रोकने वाले जो लोग हैं, इन्हीं को परेशानी होती है और किसी को नहीं होती। आम आदमी तो बड़ा खुश है कि चंदा भी ना दे देना पड़े, खाना भी अपना लेके आना है, मैं ज़्यादा खाना लेके आऊँगा, समय से पहले पहुँचूँगा, एक हो तो जाए। पर इनको आफत आती है। कारण क्या है? कारण ये है कि एक होते ही इनकी पुरानी पोल पट्टी भी खुलेंगी, लोगों को सबको ये समझ में आ जाएगा, अरे इतने दिनों से बेवकूफ़ बना रहे थे तुम, एक होने के लिए, एक जयंती मनाने के लिए ये आइडिया तुम्हें क्यों नहीं आया? तुम काय के नेता हो, तुम कैसे नेता हो, तुमको ये बात समझ में नहीं आती कि नमाज पढ़ने वाले लोग शुक्रवार को कैसे भागे चले जाते हैं एक साथ, ईद वाले दिन कैसे ईदगाह पे सारे लोग भागे चले चले जाते हैं, कोई अगर किसी का फेस्टिवल होता है तो कैसे किसी स्थल जो धर्म स्थल होता है वहाँ भग-, वहाँ भगे चले जाते हैं, कैसे संडे को ईसाई भगे चले जाते हैं, कैसे सिख भगे चले जाते हैं जब उनका गुरु नानक बर्थडे आता है। तो हमारे पुरुष, हमारे महापुरुष के मनाने में एक साथ भगने में कौन सी आफत आ रही है? हमारे पैरों में कौन सी मेहंदी लगी हुई है, कौन से घुंघरू बंधे हुए हैं जो हम अपने महापुरुष के जन्मदिन को या उस उत्सव को एक तरफ एक साथ म-, मनाने के लिए नहीं भगते? हमें क्यों टुकड़ों में तोड़ा गया है? ये सवाल उठेंगे, इनके जवाब देने भारी पड़ेंगे। इसलिए विरोध होता है, इसलिए विरोध होता है कि पैसा खत्म हो रहा है, इसलिए विरोध होता है कि कैसे आंख मिलाएंगे कि बाबा साहब के जयंती पे उनके टुकड़े करते हैं हम लोग और उसमें चंदा दे के सहयोगी बनते हैं हम लोग, और वहाँ जाकर उनका उत्साह बढ़ाने के सहयोगी बनते हैं हम, और अपने ही लोगों को बिखेरने में और बिखराव में मदद करते हैं हम लोग। पूरी दुनिया की हिस्ट्री उठा लो, प्राकृतिक हिस्ट्री उठा लो, पहले की उठा लो, कौन सा ऐसा महापुरुष है जिसके टुकड़े करके लोग अलग-अलग अलग-अलग एक दूसरे से लड़ते भी हों और उसकी जयंती मनाते हों? ऐसा कौन सा है? जयंती मनाने के लिए लड़ाई हो रही है, तू जयंती मनाएगा, तेरी जयंती से अच्छी हमारी जयंती। अरे दोनों जयंती डॉक्टर Ambedkar की हैं, तो इसमें तेरी कौन सी और मेरी कौन सी, तो दोनों डॉक्टर Ambedkar की हैं। पर यहाँ तेरी मेरी होती है, डॉक्टर Ambedkar की कोई जयंती नहीं होती। या तेरी और मेरी, बस तेरी मेरी चल रही है यहाँ पर। डॉक्टर Ambedkar साइड में बैठे बैठे रो रहे हैं, कोई नहीं सुनता डॉक्टर Ambedkar की कि डॉक्टर Ambedkar ने कब कहा था कि तुम मेरे नाम पे अलग-अलग होके लोगों को अलग-अलग टुकड़े करना, उनको एक मत होने देना। कब डॉक्टर Ambedkar ने कहा था कि तुम मेरा जन्मदिन मनाना? बल्कि डॉक्टर Ambedkar की अगर वॉल्यूम उठाओगे तो उन्होंने तो जन्मदिन मनाने के लिए साफ मना किया और लोगों को इसके लिए धमकाया भी। पर लोग हैं कि मानते नहीं, क्योंकि डॉक्टर Ambedkar नाम इतना बड़ा है, अच्छा चंदा मिलता है। मेरे एक दोस्त हैं, अब क्या दोस्त हैं, ग्यारह ग्यारह हज़ार रुपये दो आदमी ले गए एक ही शहर में उनसे चंदा के लिए। सीधे साधे आदमी है, बाबा साहब के अनुयायी दे दिए। मैंने कहा क्या फ़ायदा हुआ, तुम इधर भी दे रहे हो उधर भी दे रहे हो, एक शहर में दो मना रहे हो, दोनों में पैसा दे रहे हो, और ये पैसा जाएगा कहाँ? ग्यारह हज़ार रुपये तो कुल लगते हैं एक उसमें मना, तुमने एक को ग्यारह दे दिए, दूसरे को ग्यारह दे दिए, जिन्हें कितने ग्यारह ग्यारह हज़ार इकट्ठे करे होंगे। इनका धंधा है, इनका काम है। कहते नहीं हमने तो देने ही है। अरे देने हैं तो आँख खोल के तो दो और फिर हिसाब लो। देने को कौन मना करता है? तुम खुद जाके लोगों को खाना दे दो, तुम खुद जाके वहाँ डॉक्टर Ambedkar की किताबें बांट दो, तुम खुद जाके कुछ कुछ करते तो खुद तो करो। तुम जो पैसा देते हो वो तो किसी काम आता नहीं, वो तो उल्टा हमें तोड़ने काम आता है। बात तो उनको समझ में आ गई, पर पैसा तो चला गया, लोग तो मजबूत हो गए। और जो लोग मजबूत होते हैं वो फिर दोबारा हथकंडे लाते हैं निकाल के। इसलिए हिसाब लेने की ताकत है नहीं और पैसा दे के टलते हो तो आप अपने डॉक्टर Ambedkar के खुद ही दुश्मन हो भाई, कोई और नहीं है। किसी वमन को दोष मत दिया करो कि वमन ने ऐसा किया, ये वमन कहीं कुछ नहीं करता। वमन कभी नहीं कहता आपसे कि आप एक शहर में पाँच सौ जयंती मनाओ। वमन कभी नहीं कहता। वमन आपकी जयंती में ना आता है ना जाता है। उसको अगर बाबा साहब की जयंती मनानी हो तो वो मना लेता है, आपको नहीं पूछता। आप आओ पीछे की सीट पर बैठो, लड्डू खाओ, निकल जाओ। इसलिए वहाँ से हमारा कोई लेना देना नहीं है। हमारा ले, जो लेना देना है वो अपने लोगों से है। तो जयंती को मनाए कैसे, क्योंकि अब जयंती आ रही है और समण जितने भी लोग हैं वो ये सोचते हैं कि हमको कैसे जयंती मनानी चाहिए। तो पहली बात तो इस बात पे स्टिक रहना है, दृढ़ रहना है, दृढ़ रहना है कि एक शहर एक महापुरुष एक जयंती। आगे बुद्ध पूर्णिमा आ रही है, एक बुद्ध एक शहर एक वंदना, एक ही वंदना होगी एक शहर में एक टाइम में। बाकी शाम को कितनी करो, अगले दिन कितनी करो, पर बड़ी वंदना एक ही होगी जहाँ सब सामूहिक रूप से इकट्ठे होंगे। और भी आगे कार्यक्रम आते हैं वो हर शहर में एक होंगे। ये हमेशा के लिए है, पहली बात। दूसरी बात, जहाँ सबसे ज़्यादा लोग इकट्ठे होते हैं वहीं पहुँचना है कि यहाँ लोग इकट्ठे हो रहे हैं वहाँ पहुँचें। अगर वहाँ टुकड़ों में बात नहीं बन रही है तो आप अपना भी बता सकते हो कि भाई आपके साथ आएंगे जब जब आप इकट्ठे हो जाओगे। कहीं अलग अलग दो तीन मनाते हैं तो आपकी मुसीबत है किस में जाए, क्योंकि जिसमें आप जाओगे उसका तो दिमाग घूम जाएगा, वो तो कहेगा मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बाकी लोग डिमराइज होंगे। तो आप वहाँ डिक्लेयर कर सकते हो कि आप पहले एक हो जाओ, फिर हम आपके साथ आएंगे, तब तक हम अलग बैठे हुए हैं, यहाँ हम अपना दरी चांदी लेके बैठे हुए मना रहे हैं, आप एक हो जाओ तो आ जाएंगे साथ। तो ये बात आप रख सकते हो। अगर सारे इकट्ठे होते तो वहीं जाना चाहिए, वरना आप खुद इकट्ठा करने की कोशिश करो, जब इकट्ठे होंगे तो साथ आ जाएंगे। चंदा नहीं देना है, चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए पर चंदा नहीं देना है। अपनी दरी अपनी चादर लेके जाना है, अपना खाना लेके जाना है और खाना ज़्यादा लेके जाना है। खाना अपना लेके क्यों जाना है इसको अच्छी तरह समझ लें। हम भिखारी की औलाद नहीं है, हम याचक की औलाद नहीं है, हम एक गरीब ब्राह्मण याचक की संतान नहीं है, हम उस समण की संतान हैं जो समृद्ध रहा है, जिसने हमेशा गरीब याचक ब्राह्मण को भोजन दिया है। बेशक हमारे दिन उल्टे सीधे हो सकते हैं, पर हम बाबा साहब का अपमान नहीं करते, हम किसी महापुरुष का अपमान नहीं करते कि हाथ फैलाएंगे और खाना खाएंगे। खाना उनके लिए होता है जो अपाहिज हों, जो बूढ़े हों, जो बीमार हों, जो कमा ना सकते हों, जो लाचार हों, दूसरे शहर से आया हो, दूसरे गांव से आया हो, उसके पास खाने का प्रबंध ना हो, उनके लिए खाना लेके जाना चाहिए, उसके लिए पैसा देने की आवश्यकता नहीं है। फिर भी कहीं अगर ऐसा लगे कि सामूहिक भोज बन रहा है और सामूहिक भोज में आपको हिस्सा डालना है तो आप अपना हिस्सा डालिए, और अगर अपना हिस्सा भी नहीं डाल सकते हैं तो सामूहिक भोज में जो भोज आप करते हैं, खाना खाते हैं, उसके बाद उसका पेमेंट कर दीजिए, दस रुपये, बीस रुपये, तीस रुपये दे के आइए, पर भिखारी की तरह हाथ फैला के मत खाइए, आपकी निगाह नीची हो जाएगी, कोई जयंती वयंती नहीं मरेगी, आपकी निगाह नीचे रहेगी, आपकी गर्दन नीचे रहेगी, बाबा साहब की तरह आपका सीना नहीं तना रहेगा बिल्कुल भी। अपाहिज, लाचार, भिखारी, बुढ़े, लंगड़े, लूले या या बाहर से आए हुए लोगों की लिस्ट में मत आइए। भिक्खू खाना खाए अच्छा लगता है पर आप भिक्खू नहीं है, भिक्खुनी खाना खाए अच्छा लगता है पर आप नहीं, संत खाना खाए कोई घर से परिवार छोड़ के अच्छा अच्छा लगता है पर आप नहीं हो, आप ग्रस्त हो। आपका फ़र्ज है कि आप लोगों को खाना दो, आपका ये फ़र्ज नहीं है कि आप खाना खाओ, और खाना खाते हो तो अपना पैसा दो। अगर मान लो नहीं बनाना चाहते हो, सामूहिक भुंजा रहे हो तो उसका खर्चा दो। बिना स्वाभिमान का खाना खाए हुए अगर जयंती मनाओगे तो जयंती नहीं होगी, मरणती होगी, ये ध्यान रखें। आपने करना क्या है जयंती वाले दिन? डॉक्टर Ambedkar का एक ही सिद्धांत हमने पकड़ा हुआ है, और एक ही सिद्धांत हमने बुद्ध का पकड़ा हुआ है, और एक ही सिद्धांत महापुरुषों का पकड़ा हुआ है, और एक ही सिद्धांत प्रकृति का पकड़ा हुआ है। जुड़ेंगे तो जीतेंगे, जिद्द जुड़ने की है। तो हमारा एक ही काम है जोड़ने का। तो आपने जो बात करनी है लोगों से वो इसी टॉपिक पे करनी है कि बाबा साहब ने ऑर्गेनाइज होने के लिए कहा। लोग आपको खींच के ले जाएंगे एजुकेशन पे, एजुकेट होने पे, लोग आपको खींच के ले जाएंगे एजुकेशन पे, लोग आपको खींच के ले जाएंगे बाबा साहब की डिग्रियों पे, लोग आपको खींच के ले जाएंगे संविधान पे, लोग आपको खींच के ले ले जाएंगे बाबा साहब का हिंदू कोड कोड बिल पे, लोग आपको खींच के अलग अलग ले जाएंगे, क्योंकि बाबा साहब का दिन है तो आपको नया नई चीज़ें पढ़ाएंगे। वो चीज़ें जब तक कारगर नहीं है जब तक हम बचेंगे नहीं। और हमारे बचने का जो मंत्र है, जो फार्मूला है, वो सिर्फ वही है जो बाबा साहब ने दिया है, ऑर्गेनाइज होना। तो हमें सिर्फ ऑर्गेनाइज वाले चैप्टर में बात करनी है, जुड़ने और जोड़ने पे कैसे ऑर्गेनाइज हो वो समझाना है, कैसे ऑर्गेनाइज होना है, क्या होना है, क्या क्या कल्पना थी, क्या नहीं थी। आपको समझाना है कि संगठन और संघ में क्या अंतर होता है। वो धम्म ग्रंथ में जो हमारा समण ग्रंथ है उसमें लिखा हुआ है कि ऑर्गेनाइज संगठन में और संघ में क्या अंतर है, उस पर बहस करनी है, उस पर बात करनी है, कुछ नई जानकारी देनी है, कुछ नई जानकारी लोगों के विचार लेने हैं। आपको बात करनी है कि हमारे इकट्ठे होने में जो परेशानी आ रही है वो कौन-कौन सी है, उन पे बात करनी है। अगर आप बात ना कर सको तो समण ग्रंथ का वाचन करो, वाचन करो, उसको पढ़ो, लोगों के सामने पढ़ के सुनाओ। अगर उसका वीडियो बना सकते हो पढ़ते समय तो उसका वीडियो बनाओ। अगर लोग सामने नहीं बैठे हैं तो भी उसका वीडियो बनाओ। तेरह तारीख को बनाओ, चौदह को बनाओ, पंद्रह को बनाओ, सोलह को बनाओ, पूरे अप्रैल बनाओ, पूरे मई बनाओ, पूरे जून बनाओ, रोज़ बनानी चाहिए तो उसकी वीडियो बनाओ। नहीं वीडियो बनाना चाहते हो तो उसका फ़ोटो खींच कर डाल दो व्हाट्सएप पे। उसका फ़ोटो आजकल गूगल में आता है कि आप फ़ोटो खींचोगे तो वो अपने आप बदल देता है डिजिटल में, तो वो बदल भी देगा आपका। आप टाइप करना चाहो तो टाइप करके भेजो, भले ही चार लाइन भेजो, चाहे भले ही यही भेजो, गारब से कहो हम समण हैं, पर भेजो आप।
जो लोग आए जिसकी ऐसी हैसियत है कि वो समण ग्रंथ को खरीद सकता है, उसे पैसे लेने की कोशिश करें कि अगर वो पैसे दे दे तो, ना दे तो अपनी तरफ से बाबा साहब के जन्मदिन पे उसको गिफ्ट कर दो कि लो भाई समण ग्रंथ पढ़ो और हमें बताना कैसा कैसा नहीं। किसी के पास कैलेंडर बचे हों, कैलेंडर रखे हों तो कैलेंडर दो, स्टिकर दो, कोई और सामान है तो वो दो, कुछ ना हो तो उस दिन हाथ से पेंटिंग बनाओ, वी की पेंटिंग बनाओ, गारब से कहो हम समण हैं, इसकी पेंटिंग बनाओ, अपनी दीवार पे लिखो समण है, कागज़ पे लिखो समण है, इसकी प्रैक्टिस करो, अपने बच्चों को सिखाओ कि गारब से कहो हम समण हैं, अपने बच्चों के दिमाग में डालो चौदह तारीख को कि हम समण हैं, हमारा बाप समण है, हमारा बाबा समण है। आज जिस हमारे बाबा का जन्मदिन है वो हमारा बाबा समण है, हम उसकी संतान है, हम समण हैं। ये समण शब्द इतना भर दो दिमाग में कि अगर बच्चा किसी को बोले और कभी मिले और उससे अगर कोई पूछे और बच्चा हमारा नींद में और पूछे कि तुम्हारा जात क्या है तो वो कहे समण। कोई पूछे तुम्हारा धम्म क्या है तो कहे समण, तुम्हारा धर्म क्या है तो कहे समण, तुम्हारा देश क्या है तो कहे समण, तुम्हारा बरादरी क्या है तो कहे समण, तुम्हारी भाषा क्या है तो कहे समण, तुम्हारे बाबा कौन थे समण, तुम्हारी माता कौन थी समणी, तुम्हारी कल्चर क्या है समण, तुम्हारी संस्कृति क्या है समण। इस समण के अलावा हमारा कुछ नहीं है, समण ही हमारी राष्ट्रीयता है। ये समण शब्द को आप जहां चाहे वहां फिट कर सकते हो। हम समण हैं, हमारी हर चीज़ समण है। तो ये उसके दिमाग में फिट कर दो। कोई पूछे कुछ भी पूछे तो आप समण बताओ, समण समण बस। मेरा दादा भी समण, मेरा बाबा भी, मेरा बुद्ध भी समण, मेरा बाबा भी समण, मेरा पेरियार भी समण, मेरा पिताजी भी समण, मेरी माता समणी, हम समणी समण हैं। ये उसके दिमाग में चौदह तारीख तक फिट कर दो आप। तो गांव के अंदर मनाने वाले लोग कैसे मनाएं? गांव के अंदर इकट्ठे हो जाएं, खाना लें और एक रूप में खाना खाएं, एक रूप में सारा खाना आपस में, मतलब गांव के लोग एक दूसरे को जानते हैं, वहाँ खाने के अशुद्ध होने की संभावना कम है। मिल के जुल के खाएं जैसे पहले खाते थे, आपस में बात करें। मिलना जुलना ही ताकत है, मिलना जुलना ही हमारी संगति है। भाषण करने की जरूरत नहीं है, बस इतना ही है कि अब हम सब लोग इकट्ठे होते जा रहे हैं, उनको इतना ही चाहिए, वो उसी में हो जाते हैं। कोई अगर बहस करना चाहे, जिरह करना चाहे, बात करना चाहे तो समण ग्रंथ है, उसमें सब कुछ है। अब तो छियानवे पेज वाला भी आ गया है, वो जल्दी आपको मिल जाएगा, उसमें और भी बातें लिखी हैं, और भी बड़ा होता जा रहा है, सब बातें उसमें आ रही हैं। तो ये बात आपने, पर झगड़ा नहीं करना किसी से। झगड़ा इसलिए मत करना क्योंकि जो आधे ज्ञान वाला होता है वो झगड़े में हार जाता है या फिर गाली गलौज पे आ जाता है या बदतमीजी पे आ जाता है। जिसका चंदा बंद हो होता है वो अच्छी अच्छी गालियों का भी देगा। हर एक व्यक्ति के बस की उनको झेलना नहीं है। जो परिपक्व लोग हैं, जो पके हुए लोग हैं, पूरी तरह से पके हुए हैं, वो हर तरह की सिचुएशन को फेस कर सकते हैं। पर जो कच्चे हैं, अगर उनको कहीं किसी ने कोई ठोकर मार दिया, टकरा मार दिया तो वो चटक सकते हैं। इसलिए जितना समझा सकते हैं प्यार से समझाएं, बाकी अपने समण ग्रंथ बंद करके चुपचाप खड़े हो गए और सुनते रहें बात को, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है।
पर इकट्ठा होना है, जुड़ना जोड़ना है, ये हमारा पहला और अंतिम कार्य है और हम इसी कार्य के लिए चल रहे हैं। इसके अलावा जितने भी सवाल हैं वो सारे उसमें दे रखे हैं। अनावश्यक बहस में बिल्कुल ना जाएं और ख़ास तौर से चौदह तारीख को लोग हाई टेम्पर्ड होते हैं, हाई चार्ज होते हैं। वो कई बार आपको ये भी कह सकते हैं, अरे तू क्या डॉक्टर Ambedkar से ज़्यादा ज्ञानी है, तू क्या बुद्ध से ज़्यादा ज्ञानी है। ये बातें ऐसी होती हैं कि इनके कोई जवाब नहीं होते। ये प्रश्न इसलिए होते हैं ताकि वो आपको नीचा दिखा सकें। ऐसे प्रश्नों में नहीं उलझना है। जहाँ ईगो के प्रश्न आ जाएँ, जहाँ अहम के प्रश्न आ जाएँ, जहाँ हमारी तुलना किसी महापुरुष से हो या हमारे किसी बाप दादा से हो, वहाँ अपने शांत रहना है। कोई तुलना हमें नहीं करनी है। समण संघ कभी कोई तुलना नहीं करता, क्योंकि समण संघ अपने आप में समृद्ध है, इसकी विरासत बहुत बड़ी है। इसकी विरासत इतनी बड़ी है कि लोग इसकी विरासत से अपना उद्धार कर गए, लोगों ने संघ बना लिए और मौज कर गए। तो विरासत इसकी चारों तरफ है, इसकी विरासत को कोई मना नहीं कर सकता, इतनी बड़ी इसकी विरासत है। और इसके जो गुण हैं वो लोगों ने अपनाए हैं। लोगों ने अपने अपने संघों में एक रूपता, एक ड्रेस, एक ड्रामा, एक तरीका सब कुछ अपनाया है और वहीं से उन्होंने एक रूपता सीखी है और एकता में और एक रूपता में ताकत का मंत्र वहीं से उनको आया है समझ। इसलिए सब जानते हैं संघ की ताकत क्या है। बहुत ध्यान से आप देखोगे तो समण संघ के अंदर अभी एक रूपता या एक बात नहीं आ रही है, थोड़ी थोड़ी आ रही है, थोड़ा थोड़ा सीख रहे हैं, क्योंकि कई सौ साल में हम खो चुके हैं। अचानक से कुछ ही तो दिन हुए हमें, अभी हज़ार दिन पूरे नहीं हुए, सात सौ दिन होने वाले हैं, साढ़े सात सौ दिन होने वाले हैं हमको, दो साल होने वाली हैं। तो धीरे धीरे हम बढ़ रहे हैं, आगे सीख रहे हैं। कोई नया आदमी आता है उसको लगता है क्या झाड़ आ गया। लोगों को फ्री रहने की आदत इतनी ज़्यादा है, स्वतंत्र रहने की इतनी आदत ज़्यादा है कि वो ये भूल गए कि अनावश्यक जो स्वतंत्रता होती है वो हमारी मौत का कारण है। कोई एलिमेंट जो अचानक स्वतंत्र घूमता रहता है वो कहीं फंस सकता है, मर सकता है। कोई जानवर जो जंगल में स्वतंत्र रूप से पूरे दिन विचरण करता रह जाता है वो मारा जा सकता है। समूह के अंदर स्वतंत्रता जो होती है वो विकास का आधार होती है। समूह के अंदर आप स्वतंत्र रहो। जैसे मुंबई के अंदर दो सौ लोग जब गले में पट्टा डाल के घूम रहे थे तो वो सारे स्वतंत्र थे, उनको कोई नहीं रोक रोक रहा था। कोई कहीं फोटो खिंचवा रहा था, कोई कहीं कुछ खा रहा था, कोई कहीं कुछ चाय पी रहा था, कोई, पर वो सारे समूह से बंधे हुए थे। तो स्वतंत्रता समूह के अंदर, यानी जो हमारी डेमोक्रेसी है विद इन the sangha, संघ के अंदर जो स्वतंत्रता है वो हमारा विकास करती है। अगर स्वतंत्रता हम संघ के बाहर ढूंढेंगे तो वो हमारी मौत का कारण होती है। अभी जो हम स्वतंत्र हैं वो बिना संघ के हैं, हम फ्री एलिमेंट घूम रहे हैं। कोई हमारी मूंछ काट जाता है, कोई हमारे बाल काट जाता है, कोई हमारे जो उसमें यूनिवर्सिटी में इंटरव्यू में नंबर है उनको कम देता है, कोई यूपीएससी में नंबर कम दे जाता है, कोई हमारे बच्चों के एडमिशन खा जाता है, कहीं हमारी सीट चली जाती है, कोई हमारी नौकरी खा जाता है, कोई हमारा काम खा जाता है, कहीं हमारे हाथ पैर बांध के हमारी पिटाई होती है, कहीं हमें झूठे केस में फंसा दिया जाता है, कहीं हमारी बात कोई सुनता नहीं। ये इस कारण से है क्योंकि हमको लगता है कि हम स्वतंत्र हैं, हम कर सकते हैं, संविधान हमारी रक्षा कर सकता है। संविधान स्वतंत्र लोगों की रक्षा नहीं करता। स्वतंत्र जो लोग घूमते हैं उनकी संख्या बहुत कम होती है। संविधान संघ के अंदर जो स्वतंत्र लोग हैं उनकी रक्षा करता है। तो संघ बहुत बड़ी चीज़ है और संघ को बिना आप स्वतंत्रता अगर लेनी चाहोगे तो मूर्खता है, मौत का निमंत्रण है। कोई व्यक्ति अपने परिवार को छोड़ के और परिवार के छोड़ के घर के बाहर ठंड में सोना चाहे तो मौत निश्चित है, पर परिवार के अंदर रहेगा तो कोई ना कोई उसके अंदर चादर डाल देगा, कोई ना कोई आग जला के हीटर कर देगा, क्योंकि परिवार में सुरक्षा होती है। तो वहाँ परिवार के अंदर स्वतंत्रता है, कहीं बैठे कहीं घूमे कहीं उठे, तो समण संघ के अंदर भी स्वतंत्रता है। यहाँ हर व्यक्ति हर काम कर सकता है, यहाँ सब चीज़ है। हमारे कई बार हमारे कई साथी होते हैं जो बहुत ज़्यादा कट्टरता में आ जाते हैं, वो दिन रात दिन रात उनको ऐसा लगता है एक बार दुश्मन का ऐसा उड़ाना, दुश्मन का सीख के आए होते हैं कहीं ना कहीं से, उनकी कट्टरता से कोई विरोध नहीं है। पर समण संघ में कट्टरता का स्थान इतना ज़्यादा नहीं है। कट्टरता चाहिए आपको दृढ़ इच्छा के अंदर, अपनी दृढ़ इच्छा के अंदर कट्टर होने चाहिए आप। किसी व्यक्ति के प्रति कट्टरता अगर आप रखोगे तो आप खुद खत्म हो जाओगे, आपका बीपी बढ़ेगा, आपका शुगर बढ़ेगा, आप मारे जाओगे। तो कट्टरता जो बुद्ध ने रखी वो अपने ज्ञान और अपने सीखने के लिए रखी, व्यक्तियों के प्रति नहीं रखी। बाबा साहब Ambedkar कभी किसी व्यक्ति के प्रति दुश्मनी नहीं रखते थे, कट्टर नहीं थे, पर अपने मिशन मूवमेंट और अपने कार्य के प्रति बड़े कट्टर थे। जीवन खत्म कर दिया, अपना ख्याल नहीं रखा, पूरी उन्होंने कट्टरता निभाई अपने काम से। अपने काम के प्रति इतने कट्टर थे कि अट्ठारह अट्ठारह घंटे और बीस बीस घंटे तक लगातार काम करते सेहत खराब कर ली। करनी नहीं चाहिए थी पर इमरजेंसी थी, क्योंकि वो नहीं करते तो और कौन करता, और हम उसमें कुछ कर भी नहीं सकते। अफसोस ये हमें कि हमारे बाबा साहब इतनी जल्दी चले गए, पर हमें समझना चाहिए। अब संघ जितना बड़ा होगा उतना ज़्यादा काम बटेगा, उतना ज़्यादा लोग करेंगे, क्योंकि एक व्यक्ति पर बर्डन आता है तो दिक्कत हो जाती है, पर सारे करेंगे। तो सब लोग काम करें, कट्टरता की आवश्यकता नहीं है, मेहनत की और दृढ़ता की आवश्यकता है, उसके साथ करें। पर कोई ये कहे कि जी मौज मस्ती करता रहे, पूरे दिन काम ना करे, वो भी नहीं चलेगा। यानी कि अपने काम के प्रति कट्टरता चाहिए, पर अपने जीवन और अपने परिवार के प्रति उसको नम्रता चाहिए, ताकि वो नम्रता के साथ काम को, परिवार को सुरक्षित रख सके, बढ़ा सके। ये चीज़ें जीवन का और संघ का आधार होती हैं। कोई संघी अगर बीमार होता है या कट्टरता में चला जाता है तो संघ का नुकसान होता है, और कोई संघी अगर लंबी आयु जीता है तो संघ का फायदा होता है, क्योंकि संघ की जो प्रॉपर्टी है वो व्यक्ति होते हैं, ज़मीन जायदाद पैसा नहीं होती है। तो अपनी प्रॉपर्टी अपने लोगों को संभालना संघ का काम होता है। इसलिए ये जो नियम नागपुर के अंदर पास हुआ, उस नियम को लोगों को बताने का समय है और दृढ़ता के साथ। आपको एक शहर में एक स्थान पे एक दिन एक साथ अपना खाना लाके, अपनी दरी, दरी लाके एक महापुरुष की जयंती एक जगह मनानी है, और ये लगातार लगातार चलता रहेगा। जब ये सारे लोग पूरे देश के अंदर एक मनाना शुरू कर देंगे, उसके बाद भी ये नियम चलेगा, ताकि कोई इसको तोड़े ना।
तोड़ने के लिए बहुत लोग आएंगे। तो इससे हमारे लोगों के अंदर डिसिप्लिन आएगा, अनुकूलता आएगी, उनको एक होने की ताकत का एहसास होगा। ठीक वैसे ही जैसे कहीं किसी क्षेत्र में रणभूमि में जब सेना एक साथ टप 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 लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट करती हुई चलती है तो बिना गोली चलाए आधे तो वैसे ही मर जाते हैं। वैसे ही जब एक शहर में एक जगह सारे हम इकट्ठे होंगे तो आधे दुख तो हमारे वैसे ही मर जाएंगे जो हवा में हैं, और आधे दुखों को तो हम बाद में इकट्ठा करके अपने आप ख़त्म कर देंगे, तो हमारे सारे दुख गायब हो जाएंगे छोटे से मंत्र से ही। और इस छोटे से मंत्र में जो लोग बीच में बाधा बन रहे हैं, आप उनको सीधा सीधा कह सकते हो कि आप बाबा साहब Ambedkar के दुश्मन हो, आप बुद्ध के देवदत्त हो, आप समाज के वमन हो, और नहीं हो तो प्रूव कर लो, नहीं तो यहाँ पोर्टल पे आ जाओ, हमको सिद्ध कर दो। क्योंकि बुरे को बुरा कहना चाहिए और बुरे को बताना चाहिए कि आप बुरे हो। अगर आप बुरे को अच्छा कहते रहोगे तो फिर आप लड़ किससे रहे हो, ये बात आपको तय करनी पड़ेगी। क्योंकि बुद्ध ने बुराई से लड़े, बाबा साहब अत्याचार से लड़े, बुराई से लड़े, जितने महापुरुष हैं वो सब लड़े। लड़ने के लिए बुरी चीज़ होती है उन्हीं से लड़ा जाता है। अगर जब सारी बुरी चीज़ ख़त्म हो जाएंगी तो हमारी लड़ाई अपने आप ख़त्म हो जाएगी। बुराइयाँ ख़त्म करना ही अच्छाई का काम होता है। आप सब अच्छे लोग हो, आपको इकट्ठा होना चाहिए। जब अच्छे लोग इकट्ठे हो जाते हैं तो अच्छाई बढ़ जाती है, तो बुराई अपने आप भाग जाती है। ये ठीक ऐसे है जैसे प्रकाश जब किसी अंधेरे में आता है तो अंधेरा अपने आप भाग जाता है, वही ठीक अच्छाई का काम है। ये चौदह अप्रैल हमारे लिए आ रही है, ये तीसरी चौदह अप्रैल है, उससे पहले भी हमने दो मनाई है और सभी लोग इस काम में लगे रहे हैं। अपने फ़ोटो, अपने वीडियो व्हाट्सएप पे खूब डालें, खूब खींचें, कैलेंडर के साथ खींचें, समण ग्रंथ के साथ खींचें, नारे के साथ खींचें, बोल बोल के खींचें, समण ग्रंथ पढ़ते हुए खींचें, बनाएं, इतना बनाएं, इतना बनाएं कि पोर्टल भर जाए। लिखें कि हम गारब से कहते हैं हम समण हैं, गारब से कहते हैं कि हमारा बाबा समण था, गारब से कहते हैं कि हमारे बाबा का जो बच्चा है पोता यानी हम, हम भी समण हैं, हमारा बाबा समण, हम समण, बाबा का जयंती मुबारक हो। आप समण बाबा की जयंती खूब करें, हमारे समण बाबा हैं। आप Ambedkar बाबा कहें या समण बाबा कहें, दोनों एक ही बात है, क्योंकि डॉक्टर Ambedkar महासमण हैं, बुद्ध महासमण हैं, हमारे समण बाबा हैं, हम समण हैं, हमारे समण बाबा हैं। ये बात जितनी जल्दी आप लोगों तक पहुंचा देंगे उतनी जल्दी हमारा फ़ायदा होगा, जितनी देर तक पहुंचाएंगे उतने देर में हमारा फ़ायदा होगा। अगर मेरे इस बातचीत से कभी किसी को कोई हानि पहुंची हो तो मैं संघ से क्षमा चाहता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।